सो गाइस IPL दो हज़ार बाईस का कार्यभार काफी तेजी से और काफी बेहतर तरीके से आगे चलता चला जा रहा है और गाइस काफी टीम के लिए काफी अच्छी खबर निकल के आ रही है और काफी टीमों के लिए काफी ज्यादा बुरी खबर निकल के आ रही है। चेन्नई का अगला मुकाबला होने वाला है बेंगलुरु से। अब इनका क्या प्रैक्टिस रहने वाला है, इनका क्या माइंडसेट रहने वाला है और क्या हर्षल पटेल चेन्नई के मुकाबले में नहीं खेलने वाले, इस पे पूरी डिटेल के साथ वीडियो। गाइस वीडियो को अभी लेकर पूरा एंड तक देखेगा और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं पहले चीज के बारे में और गाइस ये है पॉइंट्स टेबल को लेके। हाँ गाइस अब फाइनली देख लिया जाएगा पॉइंट्स टेबल का क्या सभी चीजें यहाँ पे आ रही है। तो गाइस कल आपने यहाँ पे देखा था कि लखनऊ की टीम और साथ में दिल्ली की टीम ने मैचेस जीते थे और गाइस अगर वही बात कर लिया तो यहाँ पे राजस्थान रॉयल्स पहुंच गई है नंबर वन पे, चार में से तीन मुकाबले जीते हैं। कोलकाता ने पांच में से तीन मुकाबले जीते हैं, गुजरात में तीन में से तीन जीते हैं। उसके बाद रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने चार में से तीन जीते हैं, लखनऊ पांच में से तीन जीते हैं, दिल्ली कैपिटल्स चार में से दो जीते हैं, पंजाब किंग्स चार में से दो जीते हैं, सनराइजर्स हैदराबाद तीन में से एक जीते हैं, मुंबई और चेन्नई का अभी तक खाता नहीं खुला है। तो गाइस कुछ इस प्रकार से पूरा पॉइंट टेबल का आपके सामने पूरा यहाँ पे एक तरीके से एनालिसिस आ गया है। और कल के मुकाबले में अगर हम लोग बात किया है तो यहाँ पे के के आर को जब हार मिली तो यहाँ पे नीचे की जो टीमें हैं उन्हें काफी ज्यादा फायदा हुआ था, क्योंकि के के आर एक तरफा मुकाबले जब जीतते जा रही थी तो इनके पॉइंट्स टेबल पे जो अंक है वो काफी बेहतर से यहाँ पे बनते चले जा रहे थे, लेकिन इनके हार से कुछ चीजें यहाँ पे स्टेबल हुई है। और उसके बाद अगर वहीं पे बात किया है तो यहाँ पे दूसरा मुकाबला जब लखनऊ हारी तो यहाँ पे एक और फायदा हुआ नीचे की टीमों को कि लखनऊ जब हारी है तो नीचे की टीमें और अच्छी तरीके से सब आगे चलती जा रही हैं, क्योंकि यहाँ पे पांच में से जब यहाँ पे मात्र तीन मुकाबले अगर आप जीते हैं तो नीचे की टीम अगर यहाँ पे लगातार मुकाबले जीतते हैं तो जरूर ऊपर की टीमों को काफी ज्यादा परेशान करते हुए नजर आने वाले हैं। और गाइस कुछ इस प्रकार का पॉइंट टेबल है जो कि हमारे सामने देखने को मिल रहा है।
आपको रेडी अन्ना के बारे में बताना चाहूंगा। रेडी अन्ना दो हज़ार दस से इंडिया में काम कर रही है और यहाँ पे क्रिकेट, फुटबॉल एक सौ साठ से ज़्यादा गेम्स खेल के करोड़ों रुपए जीतते हुए नजर आ सकते हैं। ये पचासी ब्रांचेस पे ऑपरेट होता है और यहाँ पे आपको twenty four by seven withdrawal मिल जाता है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंटेशन की आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है। तो नीचे कमेंट हुए पिन से यहाँ पे इनके Telegram से ज्वाइन जरूर करें।
फाइनल में बात करने वाले हैं दूसरे न्यूज को लेकर और ये दूसरी न्यूज निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है चेन्नई के टीम सिलेक्शन को लेके। हाँ गाइस आपको अच्छी तरीके से पता है कि चेन्नई ने पिछले दफा अपने प्लेइंग इलेवन में एक छेड़छाड़ किया था, यहाँ पे महेश थिक्साना को टीम में शामिल किए थे, ड्वेन प्रिटोरियस जैसे गेंदबाज को बाहर निकाल के। लेकिन अब यहाँ पे लग रहा है कि जब बैंगलोर के खिलाफ जो कल का मुकाबला होने वाला है चेन्नई का, फिर से यहाँ पे हमें प्रिटोरियस प्लेइंग इलेवन में देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये नाइट मैचेस है और यहाँ पे ड्वेन प्रिटोरियस को एंड में आना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे डेथ बॉलिंग की काफी ज्यादा बेहतरीन है और चेन्नई को ड्वेन प्रिटोरियस से काफी ज्यादा उम्मीदें हैं और ये ऑटोमेटिकली प्लेइंग इलेवन में आ जाते हैं। तो भाई फाइनल में बात करने वाले हैं तीसरे न्यूज को लेकर और गाइस ये न्यूज नहीं है, एक तरीके से मेरा थॉट है, इस पे आप भी एग्री जरूर करेंगे और जो भी एग्री करेगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में बहुत जरूर बताइएगा कि भाई मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूँ। सो गाइस सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ ड्वेन प्रिटोरियस अगर आपके प्लेइंग इलेवन में आ रहे हैं और वो आपके एक बेहतर अगर बल्लेबाज हैं तो आप इन्हें क्यों ना एक फ्लोटर की तरह इस्तेमाल करें और इन्हें आप ओपनिंग में भेज दीजिए। हाँ गाइस, यहाँ पे ये चीज चेन्नई जरूर से करती हुई नजर आ सकती है कि ड्वेन प्रिटोरियस अगर आपके फ्लोटर हैं, उन्हें बल्लेबाजी मिल नहीं रही है और चेन्नई की बल्लेबाजी अगर गहरी है तो ऐसे में ड्वेन प्रिटोरियस क्या आप ऊपर भेज दीजिए और उनसे आप कह दीजिए कि आप पावर प्ले का भरपूर फायदा उठाइए, पावर प्ले में जितना हो सके उतना बल्ला चलाइए। अगर छह ओवर में चेन्नई के सत्तर अस्सी रन बन जाते हैं तो ऑटोमेटिकली चेन्नई की टीम काफी ज्यादा बेहतर पोजीशन पे आ जाएगी। और ड्वेन प्रिटोरियस अगर बाई चांस आउट भी आते हैं तो यहाँ पे वन डाउन पे रॉबिन उथप्पा, उसके बाद टू डाउन पे मोइन अली आपके बैट्समैन पड़े हुए हैं। तो ऐसे में अगर ड्वेन प्रिटोरियस ऊपर आ जाते हैं तो यहाँ पे एक फायदा जरूर से चेन्नई की टीम को हो सकता है। क्या आप इस बात पे एग्री करते हैं? क्या ये थोड़ा सा जो चीज है जो कि चेन्नई हमेशा से जानी जाती है कोई ना कोई यहाँ पे एक अलग किस्म का दिमाग सोचने के लिए, क्या इस तरीके का दिमाग सोच सकते हैं आप अपने दिमाग में जरूर बताइएगा। तो गाइस फाइनल में बात करने वाले हैं अगले न्यूज के बारे में और गाइस ये है क्राउड को लेके। हाँ गाइस आपको अच्छी तरीके से पता है कि जैसे जैसे कोविड एकदम धीरे से कम होता चला गया है, यहाँ पे क्राउड बढ़ते चले जा रहे हैं। सबसे पहले पच्चीस परसेंट थे, उसके बाद पचास परसेंट को लाया गया और गाइस पंद्रह अप्रैल से ऐसी न्यूज निकल के आ रही है कि पचहत्तर परसेंट क्राउड आने वाले हैं। हाँ गाइस यहाँ पे अब ऐसा लग रहा है पंद्रह अप्रैल तक बी सी सी आई का पूरा प्लान है कि यहाँ पे बात करें पचहत्तर परसेंट क्राउड को लाया जाए, यानी कि यहाँ पे बी सी सी आई पूरे प्लानिंग में है कि बीस पच्चीस अप्रैल तक यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्राउड को जरूर बुलाने का प्लान में है। लेकिन यहाँ पे अभी तक की न्यूज यही है कि पचहत्तर क्राउड को आते हुए नजर आने वाले हैं। तो गाइस फाइनल में बात करने वाले हैं अगले न्यूज को लेके और गाइस ये है चेन्नई और बैंगलोर के मुकाबले से ही लेके हर्षल पटेल को लेके। हाँ गाइस कल यहाँ पे काफी शॉकिंग न्यूज निकल के आई कि हर्षल पटेल की जो सिस्टर थी वो पासेस अवे कर गई, यानी वो एक तरीके से डेड कर गई, एक्सपायर कर गई। और यहाँ पे हर्षल पटेल को तुरंत ही अपना बायो बबल जो कि इनके टीम का बना हुआ था उसे तोड़ के सीधे भी बाहर निकल गए और ये अपने फैमिली मेंबर के साथ, फैमिलीज के साथ चले गए। और यहाँ पे अभी तक की न्यूज यही है कि हर्षल पटेल आज या कल में यहाँ पे इनके बायो बबल से जुड़ जाएंगे। अब क्या मैच खेलने वाले हैं कि नहीं खेलने वाले, इस पे सबसे बड़ा संदेह रहने वाला है, क्योंकि अगर आप बायो बबल ब्लीच करके बाहर गए हैं तो उसके बाद अगर आप फिर से बायो बबल में आएंगे तो आपको क्वारंटीन लेना ही पड़ेगा अड़तालीस बहत्तर घंटे का। तो ऐसे में चांसेस कम है चेन्नई के खिलाफ खेलने का। और यहाँ पे देखना होगा कि अगर नहीं खेल पाते हैं हर्षल पटेल तो कौन सा ऐसा खिलाड़ी है जो कि इन्हें रिप्लेस करेगा। लेकिन गाइस यही खबर निकल के आ रही है कि हर्षल पटेल ब्लीच करके यहाँ पे बायो बबल को तोड़ के अपने फैमिली मेंबर के साथ गए हैं। अब देखना होगा बी सी सी आई की परमिशन जरूर लेके गए हैं, अब देखना होगा कल के मुकाबले में ये खेल पाते कि नहीं खेल पाते। अगर नहीं खेलते हैं तो ये बैंगलोर को बड़ा ब्लो लगता हुआ नजर आने वाला है। तो गाइस फाइनली बात करने वाला हूँ एंड न्यूज के बारे में और गाइस ये रहने वाला है आज के मैच को लेके। हाँ गाइस आज का मुकाबला जो खेला जाता है वो हैदराबाद वर्सेस गुजरात टाइटंस के बीच में खेला जाना है। साढ़े सात बजे से मुकाबला होने वाला है। तो गाइस फाइनली आप बताइए कि आपके हिसाब से ये मुकाबला कौन जीत सकता है। आपकी अपनी जो राय कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो एंड करते हैं आपको अगले एनालिसिस के साथ।